तो अगर आप डिविडेंड नहीं देंगे तो पीएलसी अपना कर्ज, अपना ब्याज कैसे भरेगी?
स्टेक बेचने की बातें कर रहे हैं।
हाँ, बातें कर रहे हैं।
खैर एनीवे पैसा मिलेगा तो अच्छी बात है, जहाँ कैसे भी मिले, किसी भी फॉर्मेट में मिले। <laughs> चलो मेरे तीन स्टॉक में पहला केनरा बैंक, और <clears throat> केनरा बैंक में एक छोटी सी खबर ये है कि इन्होंने कमर्शियल इंडो बैंक में इनके पास 40% स्टेक था, जो कि इन्होंने बेच का मतलब सेल उसकी कंप्लीट करी है 121 करोड़ रुपए में। तो मुझे लगता है कि अच्छा। अदरवाइज़ ONGC दूसरा स्टॉक है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आई है, ब्लूमबर्ग ने खबर छापी है कि हैलिबर्टन के साथ इन्होंने एक साइन किया है, समझौता किया है टेक्नोलॉजी का, और जो कलोल है प्रोडक्शन एनहेंसमेंट के लिए। देखिए ONGC के लिए बहुत ज़रूरी है कि ये इस तरह के अपग्रेड करें, क्योंकि इनके तमाम सारे ब्लॉक्स में बहुत पोटेंशियल है, लेकिन टेक्नोलॉजिकली थोड़ा सा पीछे पड़ जाते हैं, पीछे रह जाते हैं ये। तो ये जो एक टाई अप इन्होंने किया, ये मुझे काफ़ी बेहतर लग रहा है। और तीसरा स्टॉक है रैमको सिस्टम्स, और रैमको सिस्टम्स में भी एक खबर जो ब्लूमबर्ग के हवाले से आई कि उन्होंने एक यही इसी हैलिबर्टन से एक कॉन्ट्रैक्ट जीता है जो इनके लिए, मतलब उनके पेरोल वरोल का जो काम है चाइना में, उसको ये ऑपरेट करेंगे। तो इनके लिए भी एक अच्छी खबर है। वैसे एचआर के काम का, का बहुत इनको मिलता है रैमको सिस्टम्स को ठेका, तो ये तीसरा है। तो इस खबर के चलते इसमें ग्रीनरी हो सकती है।
बिल्कुल, तो ये तीन तीन स्टॉक्स हो गए। अब दो दो स्टॉक्स, तीन तीन स्टॉक्स, तीन तीन, फिर से तीन तीन स्टॉक्स की बातें हम करते हैं।
तीन तीन
और ऑब्वियसली अगर हम आज देखें तो खबर में कैंपस फुटवेयर भी रहेगा। और कैंपस एक्टिववेयर की बात करें तो यहाँ आज उनका private equity investor TPG capital लगभग साढ़े सात परसेंट हिस्सा बेचने वाला है और डीप डिस्काउंट पे ये सौदा हो सकता है। कल भी स्टॉक साढ़े तीन परसेंट के प्रेशर में था और आज लगभग ये ब्लॉक तीन सौ पैंतालीस रुपये प्रति शेयर के आसपास हो सकता है, क्योंकि वो फ्लोर प्राइस है। जीएम फाइनेंस जो है ब्रोकर है इस पर्टिकुलर ब्लॉक डील के लिए, तो नज़रें रखें, बहुत ही लार्ज ट्रेड हो सकता है। और अगर हम आईपीओ के बाद देखें, कंपनी की एक ज़बरदस्त रैली हुई, लेकिन वो रैली में हर इन्वेस्टर जो प्री आईपीओ था, प्राइवेट इक्विटी था, फंड था, उन्होंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है। तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक आपको थोड़ा बहुत शुरुआती प्रेशर में आता हुआ दिखेगा। हाँ, अगर डिमांड सही रही और ओवरऑल बेसिस पे इन्वेस्टर्स ये प्राइस पे आने को तैयार हैं तो शायद डील के बाद थोड़ा बहुत बाउंस भी मिले, लेकिन शुरुआती जो कमजोरी है वो स्टॉक में रहनी चाहिए। ये रखिए स्टॉक रेडार पे। वेदांता की हमने कुछ ही मिनटों पहले बात की कि डिविडेंड के लिए कंपनी बोर्ड बैठक करने वाली है, लेकिन पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने वेदांता से उल्टा किया है। इन्होंने जो इंटरिम डिविडेंड की बोर्ड बैठक की है उसके अंदर ये निकल के आया है कि कोई भी प्रकार का इंटरिम डिविडेंड या जो मार्च क्वार्टर का डिविडेंड है वो कंपनी नहीं देगी।
सरप्राइजिंग है क्योंकि जनरली जो सरकारी पीएसयू बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है वो मार्च के क्वार्टर में अच्छा डिविडेंड देती हैं ताकि सरकार की बैलेंस शीट पे भी वो कैश आ जाए। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो डिफरमेंट है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का डिविडेंड को लेके, ये शायद स्टॉक के लिए ऑगर वेल नहीं करेगा। थोड़ा बहुत शुरुआती प्रेशर यहाँ भी आपको देखने को मिल सकता है। और तीसरा स्टॉक जो जोड़ी में दूसरे लेने वाले हैं वो है टाटा मोटर्स। आज इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से ये खबर आ रही है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल कारोबार के लिए अलग आउटलेट्स जो है टाटा मोटर्स खोलने की तैयारी कर रहा है। अगर हम करंटली देखें तो मारुति दो फॉर्मेट्स चलाती है, एक नेक्सा का आउटलेट है, एक नॉर्मल उनका आउटलेट है। तो कहीं ना कहीं उसी तर्ज पे टाटा मोटर्स अब इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए अलग डीलरशिप, अलग शोरूम्स करने वाला है, जिससे इलेक्ट्रिक व्हीकल की सेल्स को थोड़ा बूस्ट मिले। ये कुछ मार्केटिंग को लेकर बदलाव होने वाले हैं, ऐसा न्यूज़ रिपोर्ट सजेस्ट कर रही हैं। और अगर हम इन जनरल बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल की और जो मंथली नंबर आने वाले हैं कुछ ही दिनों में जो ऑटो कंपनीज अनाउंस करेंगी, उसमें शायद टाटा मोटर्स की कमर्शियल व्हीकल्स में भी सेल्स में वृद्धि हो, क्योंकि पहले अप्रैल से वो पाँच परसेंट का प्राइस हाइक अनाउंस करने वाले हैं। तो प्री बाइंग वहाँ दिखेगी और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी जैसे कि मैंने कहा थोड़ा बहुत ट्रैक्शन है, तो ये स्टॉक रखिए रेडार पे, थोड़ा बहुत पॉजिटिव बायस के साथ आज शुरुआती ट्रेड खुलना चाहिए। कल भी कमजोर मार्केट में स्टॉक तीन रुपये ऊपर था।
ओके, तो नेक्सा टाइप का इनका शोरूम खुला है जहाँ पे।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।